हर हर महादेव साथियों, यह आपका जेपी सर आप सभी के उज्जवल भविष्य की कामना करता है। प्यारे साथियों, जैसा कि आप जानते हैं कि चेक गणराज्य की क्रिस्टिना पिज़कोवा इकहत्तरवीं विश्व सुंदरी का खिताब जीत लिया है। तो मेरे जाबाज साथियों, आज का मेरा टॉपिक्स इकहत्तरवें मिस वर्ल्ड प्रतियोगिता 2023 पर केंद्रित है। मेरे जाबाज साथियों, यदि आप किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो सभी क्वेश्चन जो आपके एग्जाम की नज़रिए से महत्वपूर्ण हो सकते हैं वो मैं आपके लिए इस वीडियो में लेकर आया हूँ, जो सभी प्रतियोगी परीक्षाओं की दृष्टि से अति महत्वपूर्ण है। Let us start. प्यारे साथियों, मैं वीडियो को आरंभ करने से पहले यह बता देना चाहता हूँ कि यह प्रतियोगिता 2023 से आधारित है। इकहत्तरवीं मिस वर्ल्ड प्रतियोगिता 2023 से आधारित है, किंतु इसका आयोजन 9 मार्च 2024 को मुंबई में हुआ है, अतः इसे 2024 से ही संबोधित किया जा रहा है। तो इकहत्तरवीं मिस वर्ल्ड प्रतियोगिता का आयोजन कहाँ हुआ? भारत के मुंबई में 9 मार्च 2024 को। अगला प्रश्न है, इकहत्तरवीं मिस वर्ल्ड प्रतियोगिता 2024 में कुल कितने देशों ने भाग लिया? तो आपका जवाब होगा 112 देशों ने। 112 देशों ने इकहत्तरवें मिस वर्ल्ड प्रतियोगिता 2024 में पार्टिसिपेट किया। इकहत्तरवीं मिस वर्ल्ड प्रतियोगिता 2024 में किस देश ने पहली बार भाग लिया? तो आपका जवाब होगा टोगो। टोगो ने इकहत्तरवीं मिस वर्ल्ड प्रतियोगिता 2024 में पहली बार भाग लिया है। अगला प्रश्न है, इकहत्तरवीं मिस वर्ल्ड 2023 का खिताब किसने जीता है? तो चेक गणराज्य की क्रिस्टिना पिजकोवा। विश्व सुंदरी 2023 का ताज क्रिस्टिना पिजकोवा को किसके द्वारा पहनाया गया? तो साथियों, आपको जान जानकारी होनी चाहिए कि मिस वर्ल्ड का खिताब वहीं पहनाती है जो पिछली विजेता होती है। तो सत्रहवीं मिस वर्ल्ड 2021 का ताज जो है कैरोलिना विलावस्का को मिला था। अतः इस बार जो है कैरोलिना विलावस्का जो है विश्व सुंदरी क्रिस्टीना पिजाकोवा को ताज पहनाते हुए आप फोटो में देख सकते हैं। अगला प्रश्न है।
सत्तरवीं मिस वर्ल्ड प्रतियोगिता 2021 का खिताब किसने जीता था? तो अभी आपने देखा कि कैरोलिना विलावस्का जो वर्तमान विश्व सुंदरी को ताज पहना रही थी। अगला प्रश्न है, सबसे पुरानी अंतर्राष्ट्रीय सौंदर्य प्रतियोगिता कौन सी है? तो मिस वर्ल्ड। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय सौंदर्य प्रतियोगिता में चार प्रतियोगिताएं शामिल हैं, जिसमें से मिस वर्ल्ड प्रतियोगिता सबसे पुरानी प्रतियोगिता है। पहल अगला प्रश्न, पहली बार मिस वर्ल्ड प्रतियोगिता का आयोजन कब हुआ था? तो 29 जुलाई उन्नीस सौ इक्यावन में। इसके संस्थापक हैं एरिक मॉर्ले। अगला प्रश्न है, पहली मिस वर्ल्ड प्रतियोगिता का आयोजन कहाँ हुआ था? मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन यह भी है कि पहली मिस वर्ल्ड प्रतियोगिता का आयोजन कहाँ पे संपन्न हुआ था? तो आपका जवाब होगा यूनाइटेड किंगडम में। यूनाइटेड किंगडम में पहली मिस वर्ल्ड प्रतियोगिता का संपन्न हुआ था। विश्व की पहली मिस वर्ल्ड कौन बनी थी? तो विश्व की पहली मिस वर्ल्ड कीकी हक्सन, जो स्वीडन के रहने वाली थी, उन्नीस सौ इक्यावन में बनी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत की पहली मिस वर्ल्ड कौन बनी थी? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो भारत की पहली मिस वर्ल्ड रीता फारिया बनी थी उन्नीस सौ छाछठ में। भारत की पहली मिस वर्ल्ड कौन है? रीता फारिया। इन्हें यह ताज उन्नीस सौ छाछठ में पहनाया गया था। अगला प्रश्न, इकहत्तरवीं मिस वर्ल्ड प्रतियोगिता 2024 में दूसरे स्थान पर कौन रही है? तो आपका जवाब होगा यास्मीना जायटोन, ये लेबनान की रहने वाली हैं। अगला प्रश्न है, 2024 में मिस वर्ल्ड प्रतियोगिता का कौन सा संस्करण आयोजित किया गया? तो इकहत्तरवां संस्करण, जो महाराष्ट्र की राजधानी मुंबई में संपन्न हुई। अगला प्रश्न है, भारत ने अब तक कितनी बार मिस वर्ल्ड का खिताब जीत चुका है, अर्थात अपने नाम कर चुका है? तो आपका जवाब होगा छह बार। कितनी बार? छह बार। पहली बार रीता फारिया ने उन्नीस सौ छाछठ में, दूसरी बार ऐश्वर्या राय बच्चन उन्नीस सौ चौरानवे में, तीसरी बार डायना हेडन उन्नीस सौ सत्तानवे में, चौथी बार युक्ता मुखी उन्नीस सौ निन्यानवे में, पांचवी बार प्रियंका चोपड़ा 2000 में, छठवीं बार मानुषी छिल्लर 2017 में।
तो मेरे जाबाज साथियों, भारत के इन छह विश्व सुंदरियों को वर्ष सहित आप इन्हें याद कर डालिए। यह प्रतियोगी परीक्षाओं की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। अगला प्रश्न है, मिस वर्ल्ड प्रतियोगिता के संस्थापक कौन थे? मैं पीछे आपको बताया हूँ, एरिक मॉर्ले। एरिक मॉर्ले जो है मिस वर्ल्ड प्रतियोगिता के संस्थापक हैं। भारत में पिछली बार मिस वर्ल्ड प्रतियोगिता का आयोजन कब हुआ था? तो उन्नीस सौ छियानवे में बेंगलुरु में हुआ था। भारत में पिछली बार मिस वर्ल्ड प्रतियोगिता का आयोजन उन्नीस सौ छियानवे में बेंगलुरु में हुआ था। अगला प्रश्न है, इकहत्तरवें मिस वर्ल्ड प्रतियोगिता 2024 में भारत किस स्थान पर रहा? तो साथियों, मैं आपको बता देना चाहता हूँ, शीर्ष आठ में भारत का सातवां स्थान रहा। इकहत्तरवें मिस वर्ल्ड प्रतियोगिता 2024 में भारत का प्रतिनिधित्व किसने किया था? मोस्ट इंपॉर्टेंट, तो भारत की तरफ से सिन्नी शेट्टी, सिनी शेट्टी जो कर्नाटक की रहने वाली हैं, इन्होंने भारत की तरफ से प्रतिनिधित्व किया था। अगला प्रश्न है, इकहत्तरवें मिस वर्ल्ड प्रतियोगिता 2024 का मेजबान देश कौन है? तो आपका जवाब होगा भारत। भारत जो है इकहत्तरवें मिस वर्ल्ड प्रतियोगिता 2024 का मेजबान देश है। मिस वर्ल्ड प्रतियोगिता के इतिहास में चेक गणराज्य की यह कौन सी जीत थी? तो प्यारे साथियों, चेक गणराज्य की यह दूसरी जीत थी। चेक गणराज्य की मिस वर्ल्ड के इतिहास में यह दूसरी जीत थी। अगला प्रश्न, चेक गणराज्य पहली बार मिस वर्ल्ड प्रतियोगिता कब जीता था? तो आपका जवाब होगा 2006 में। हमारा अगला प्रश्न है, इकहत्तरवें मिस वर्ल्ड प्रतियोगिता 2024 में कुल जजों की संख्या कितनी थी? तो साथियों, आपका जवाब होगा बारह। बारह जजों की बेंच ने इकहत्तरवें मिस वर्ल्ड प्रतियोगिता 2024 में अपना निर्णायक परिणाम सुनाया। साथियों, मैं आप लोगों को थोड़ा संक्षिप्त जानकारी नोट के माध्यम से दे देना चाहता हूँ। पहला, भारत में पिछली बार मिस वर्ल्ड प्रतियोगिता का आयोजन उन्नीस सौ छियानवे में बेंगलुरु में हुआ था।
दूसरा, लगभग 28 वर्ष के बाद इकहत्तरवें मिस वर्ल्ड प्रतियोगिता 2024 का आयोजन मुंबई की जियो वर्ल्ड कन्वेंशन सेंटर में संपन्न हुआ। कहाँ संपन्न हुआ? मुंबई के जियो वर्ल्ड कन्वेंशन सेंटर में संपन्न हुआ। तीसरा है 2022 में मिस वर्ल्ड प्रतियोगिता का आयोजन नहीं हुआ। अगला, इकहत्तरवें मिस वर्ल्ड प्रतियोगिता 2023 का आयोजन 9 मार्च 2024 में संपन्न हुआ। साथियों, मैं आपसे अब विदा लेता हूं। यदि आपको यह वीडियो पसंद आए तो आप इसे लाइक और शेयर ना करना ना भूलें। धन्यवाद।